आतंकवाद जिस तरह से पूरा धर चुका था और जिसे कहते हैं ना सतह तो दिख रही थी और अंदर से पूरा खोखला हो चुका था, उसकी सफाई अभियान जारी है। हम ये नहीं कह सकते, हाँ निश्चित तौर पे पूरी तरह से नहीं हुआ है, लेकिन जो प्रयास हैं सरकार के वो बहुत ही युद्ध स्तर पर चल रहे हैं। और इस जो आतंकवादी घटना का हम घोर कृत्य, इसका जो घोर निंदा करते हैं और ये जो सरकार के जो वक्तव्य भी जारी हो, उस आधार पर मैं कहती हूँ कि स्पष्ट रूप से आपको परिणाम जो है सामने आएंगे।
तो आतंकवाद जो है पूरी विश्वव्यापी समस्या थी। आज इसको पूरे विश्व स्तर पे उठाने का अगर काम हुआ है, इतना ध्यान केंद्रित हुआ है, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जितने भी संवाद हुए हैं, जितने भी दौर हुए हैं, सबको पता है कि जितने भी विदेशी महाशक्तियाँ हैं वो भी इस चीज़ के समर्थन में आई हैं कि आतंकवाद से निपटा जाए।
चीन ने जिस बात का जिक्र किया उसकी तस्वीर आज देखने को भी मिली। बड़गाम सेक्टर में मुठभेड़ हुई और तीन मिलिटेंट्स को मार दिया गया। तो सरहद पर भी पाकिस्तान की ओर से सीज फायर हुआ और इसमें दो भारतीय जवान शहीद हो गए। इस बीच में लगातार आ, कल की आ, डिबेट में भगवान सिंह जी ब्रिगेडियर रहे हैं और करीब 10 साल कश्मीर में उनकी पोस्टिंग रही है। उनका जिक्र था, हर बार बात होनी चाहिए, बातचीत के जरिए ही कश्मीर का हल निकाला जा सकता है और इसके लिए लगातार कोशिशें होनी चाहिए, ना कि सेना का साथ। मैं भाकर साहब आपका रुख करना चाहता हूँ। साढ़े सात हज़ार ट्रेंड जवानों को आप डिप्लॉयड करके कैसे कश्मीर को साथ ला सकते हैं और कैसे आप पता करेंगे कि आम कश्मीर में कौन दहशतगर्द है?
देखिए, ये जो आप साढ़े सात हजार की बातें कर रहे हैं, ये सिर्फ to flush out the terrorist और जिन्होंने अभी हमला किया है, जो आइडेंटिफाइड टेररिस्ट है, उनको उनको लोकेट करने के लिए, उनको फ्लश आउट करने के लिए, उनके खात्मे के लिए लगे, और जो यात्रा है उसके लिए लगे।
हम्म
मैं बाकी कश्मीर की बात नहीं कर रहा, वहां पे नहीं नहीं, वो टोटल मिलाकर के ये जो है ना, जो मैं कह रहा हूँ, ये सर, ये कॉम्बिंग सर्चिंग ऑपरेशंस की बात कर रहा हूं मैं, ये जो लगे ना कॉम्बिंग एंड सर्चिंग ऑपरेशन की बात हो रही है उस एरिया की, जहां पर कि ऐसा लगा कि सात टेररिस्ट और उसमें जो इस्माइल नाम का जो आइडेंटिफाइड है, ये अपना बहुत बड़ी बात है कि आपने आइडेंटिफाई कर लिया टेररिस्ट को जिसने ये अटैक किया, तो उनके फ्लशिंग के सर्च एंड कॉम्बिंग ऑपरेशन जो चल रहा है उसका हिस्सा है।
यात्रा के लिए तो चालीस हजार पहले से डिप्लॉयड है, साढ़े सात हजार ऑपरेशन शिवा में स्पेशली दिया गया है। हम्म
बाकी जगह तो बातचीत का रास्ता मैंने आपको कहा था सरकार की तरफ से हमेशा खुले।
मतलब ये तो मानेंगे कि इनपुट्स होने के बावजूद नाकामी तो रही, कहीं ना कहीं चूक हुई।
मैंने आप, मैं, मैं उसमें बहुत अच्छी आपको एक लाइन बताना चाहता हूँ।
हम्म
देखिए, सुरक्षा एजेंसीज के साथ क्या होता है, उनको हंड्रेड में से हंड्रेड देना है, उनको हंड्रेड अटैक होगा, उनको हंड्रेड रोकना है। टेररिस्ट के लिए क्या होता है, उनके लिए तो सौ में से एक भी हो गया तो उनके लिए तो सक्सेस हो जाता है।
मैं कल की मीटिंग पर आ जाता हूं, मेरे ख्याल से इशू तब साफ हो जाएगा।
ये बहुत बेसिक डिफरेंस है, ये बहुत दोनों बेसिक डिफरेंस है।
कल की मीटिंग पर आ जाता हूं, जैसे ही पूरे देश में हमले को लेकर निंदा का दौर शुरू हुआ। गृह मंत्री राजनाथ सिंह के घर पर एक मीटिंग होती है, अजीत डोभाल एनएसए हमारे पहुँचते हैं, आईबी प्रमुख, रो प्रमुख पहुँचते हैं और मीटिंग में ये तय किया जाता है कि ऑपरेशन शिवा के नाम से एक कॉम्बिंग ऑपरेशन पूरी घाटी में चलेगा, जहां पर दहशतगर्दों को फाइंड आउट किया जाएगा, निकाला जाएगा। जो पंद्रह दहशतगर्द पाकिस्तान से आए थे ट्रेंड होकर, खासतौर पर वो लोकल मिलिटेंट्स को इसमें शामिल कर रहे हैं, उनको निकाल कर बाहर लाया जाएगा। पर सवाल यह है कि क्या हथियार के जरिए ये सॉल्यूशन हो सकता है? जो सिलसिला मैं लगातार जिस सवाल को रखता आ रहा हूँ, कैसे रोका जाएगा ये सिलसिला, जहां पर दहशतगर्दों में एक दौर में उनको घाटी के लोग बताया करते थे कि ये आतंकवादी है और आज कहा जाता है कि वो छिपा लेते हैं, ऐसा क्यों हो रहा है? करमवीर जी, जानना चाहूंगा आज घाटी के लोग क्यों साथ दे रहे हैं?
जी, कश्मीर में जहाँ बात की जाती थी सिंक्रेटिक कल्चर की, कश्मीरियत की, उनकी तहजीब की, उनकी सहिष्णुता की, कि मिलजुल करके रहते हैं, पाँच परसेंट रहते हैं मात्र रहा करते थे हिंदू कम्युनिटी कश्मीर में, फिर भी हिंदू मुसलमान इतने मिलजुल के रहते थे। 1990 के दशक में आपने भी जिक्र किया जो रेडिकलाइजेशन हुआ वहाँ पर, उसके बाद जो समस्याएं आज है कश्मीर में, कश्मीर बहुत कुछ बदल चुका है वहाँ पर। लेकिन मुझे अच्छा लगा कि amarnath yatra पे जो अटैक हुआ उसके बाद जो रेस्पॉन्स आया कश्मीर में, पहलगांव जो ट्रेड यूनियन है, जो बिजनेसमैन है, उन्होंने सबने बॉयकॉट किया, बंद का ऐलान किया। जो कश्मीर चैम्बर ऑफ कॉमर्स है और इसके अलावा जो टूरिज्म, उनका टूरिज्म प्लेयर्स करके एक सोसाइटी है, दूसरे सिविल सोसाइटी ग्रुप्स, सभी ने इसका विरोध किया। और इसका असर ये देखने को मिला, जो सेपरेटिस्ट हैं, जो मिलिटेंट्स हैं, वो आइसोलेट हो गए। और उसका नतीजा था कि लश्कर ए तोयबा और, और यूनाइटेड जिहाद काउंसिल, ये सबसे बड़े मतलब एक असामाजिक तत्व है कश्मीर में जो प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं, इनकी तरफ से एक स्टेटमेंट आया कि हम इसकी निंदा करते हैं, हमने ये सब नहीं किया, क्योंकि सब आइसोलेट हो गए। कश्मीर की जो जनता कश्मीरियत को पहचानने वाले लोग हैं वो, वो उठ खड़े हुए हैं। सो मुझे लगता है कि आ, सरकार को चाहिए कि ये जो लोग हैं जो सिंक्रेटिक कल्चर के सपोर्टर हैं, अभी भी थोड़े लोग हैं लेकिन बचे हैं कश्मीर में सिविल सोसाइटी के लोग, उनको प्रमोट करना चाहिए। और जो रियल प्रॉब्लम्स है, पॉलिटिकल प्रॉब्लम है कश्मीर की, पॉलिटिकल सॉल्यूशन कीजिए, सेना से सॉल्यूशन नहीं कर सकते। सेना ने कभी भी डोमेस्टिक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं किया। और सबसे बड़ा उदाहरण है पाकिस्तान, बांग्लादेश, म्यांमार, यहाँ पर 40-50 सालों तक मिलिट्री का रूल रहा, क्या हालत होगी वहाँ पर। मिलिट्री हमारी प्रोफेशनल है, शुरू से रही है, आज भी है। सो जो बाहरी आक्रमण है उसकी सुरक्षा के लिए आंतरिक जो हमारे मसले हैं उनका समस्या का समाधान पॉलिटिकली होना चाहिए, कोई पॉलिटिकल सॉल्यूशन डेवलप करे। और जैसे कि ओम सैनी जी ने कहा, सभी पॉलिटिकल पार्टी, जब ये हुर्रियत वाले सब आपस में बड़े हुए थे, एक दूसरे के दुश्मन थे, ये सब एकजुट हो सकते हैं।
हम्म
यासिन मलिक, मेरे वह जो उमर फारूक है, सैयद अली शाह गिलानी, तो ये सब पॉलिटिकल पार्टीज वाले इकट्ठे क्यों नहीं हो सकते? ये भी इकट्ठे होकर करके तब इसका कोई पॉलिटिकल सॉल्यूशन निकाल सकते हैं।
ये ये राजनीतिक अगर हल हो सकता है तो फिर इसको कैसे आगे बढ़ाया जाना चाहिए? कश्मीर के समस्या के हल को लेकर जो केंद्र सरकार की आज की नीति है उसमें क्या तब्दीलियां होनी चाहिए ओम सैनी साहब?
देखिए, सबसे पहले तो ये कि सरकार ये ना समझे कि पीडीपी और उन्हीं का गठबंधन कश्मीर के बारे में सोचेगा समझेगा, बाकी जो नेशनल पार्टीज़ हैं उनके बारे में उनसे चर्चा ना की जाए।
हम्म। हम्म।
सबसे पहले तो आपको एक मंच बनाना पड़ेगा जिस पे हिंदुस्तान की जितनी भी बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनको साथ में बैठ करके इस पे चर्चा करें, ताकि ताकि उन लोगों के साथ में जो घाटी में है उनको विश्वास पैदा हो कि जो पीडीपी और भाजपा का गठबंधन है इसके साथ में अगर न्याय नहीं मिल रहा है तो पूरे हिंदुस्तान के राजनेता हमारे पास में आ रहे हैं और संवाद करेंगे तो इसका हल निकलेगा।
हम्म।
क्योंकि ये जो सिचुएशन कल पैदा हुई है जिसपे कश्मीर का घाटी वाला इलाका खासतौर से बिल्कुल खड़ा हो गया है कि इन जिहादियों के खिलाफ, इन दहशतगर्दों के खिलाफ हमें खड़ा होना है, उनके साथ में इस वक्त बातचीत करना मेरा ख्याल है कि बहुत अर्थपूर्ण रहेगा।
मैं उस सिलसिले में आगे बढ़ना चाहूँगा, जिक्र करना चाहूँगा। बीते महीने दो पुलिसकर्मी जो कि मूल कश्मीरी थे उनकी भी हत्या हुई, चाहे अयूब पंडित रहे हों चाहे फिरोज डार रहे हों, दोनों को भी यहीं पर मार दिया गया। ये जो भावना है ये पहले नहीं थी, आम कश्मीरी दूसरे कश्मीरी का दुश्मन नहीं था। ये जो अब लड़ने की परंपरा है, ऐसे में क्या सोच होनी चाहिए सरकार की?
मैं मुझे लगता है कि अब ये सारी चीज़ें बदल रही है। कल के वाक़ये के बाद में कश्मीर घाटी का सीन बदल गया है। कश्मीर में लोगों का रुख फिर से भारत की ओर हुआ है। वो जो दहशतगर्दों के साथ में मिलने का सिलसिला था वो लगता है कि समाप्त होने की ओर है, लेकिन ऐसे बयान नहीं आने चाहिए जैसे
हम्म। क्या यही सोच है जो मानती है कि घाटी में अब आतंकवाद का खात्मा होगा?
नहीं, ये नहीं मानती है। ये सोच तो बहुत अलग किस्म से, ये तो बंदूक के साथ में बोल रहे हैं। संवाद की बात है, लोगों को इस वक्त भाईचारे की जरूरत है, लोगों के बीच में जाने की जरूरत है। ये जो राजनेताओं का जो अलगाव देखने को मिल रहा है ये नहीं होना चाहिए। लोग उनके पास में जाएं, क्यों नहीं जाते भारतीय जनता पार्टी के लोग लाल चौक के पास में, क्यों नहीं जाते पीडीपी के लोग वहां पर, क्यों नहीं जाते कांग्रेस के लोग, क्यों नहीं जाते एसपी के लोग, क्यों नहीं जाते सीपीएम सीपीआई के लोग? ये सारे लोग जाएं तो मैं समझता हूं कि लोग बिल्कुल जाना चाहिए और बीच में फॉर्मल तरीके से नहीं, बिल्कुल खुल करके सहज तरीके से जाने वाला सिलसिला होना चाहिए।
ऑल पार्टी डेलीगेशन आपके मुताबिक मूव करना चाहिए। हम्म। सुनील शर्मा साहब, क्या रास्ता अख्तियार होना चाहिए, नीति क्या है सरकार की अभी?
नहीं देख नहीं दे, देखिए नहीं देखिए मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ। ऐतिहासिक काल के अंदर एक सुल्तान हुए जैनुल आब्दीन कश्मीर के अंदर। तो अब बात एक है कि जैनुल आब्दीन वहाँ पे एक प्रतीक है, एक सहिष्णुता के प्रतीक है। तो आपको वहाँ पे जैनुल आब्दीनों को एक्चुअली प्रमोट करना होगा, आपको जैनुल आब्दीन वहाँ खड़े करने पड़ेंगे। आ, आ, आप अगर आप उन्हें प्रमोट करते हैं, मगर यहाँ समस्या दूसरी है कि देखिए एक बात है अश्विनी कि एक कट्टरपंथी ताकत दूसरी कट्टरपंथी ताकत को ऑक्सीजन देती है। तो क्योंकि भाजपा का खुद का जो इंटरेस्ट है वो एक पोलराइजेशन में, इसलिए वो होने नहीं देंगे। आपको बता देता हूं मैं। और एक दूसरी बात मैं और बताना चाहूंगा कि एक छोटी सी एक मैं एक, एक वाकया बताना चाहता हूँ।
आ रहा हूं। हम्म।
एक हरमन गोरिंग एक बहुत बड़े पॉलिटिशियन हुए यूरोप के, मिड यूरोप के, जर्मनी के।
वो ये कहते हैं कि हिटलर के कैबिनेट में मिनिस्टर भी थे वो। उनका बड़ा एक इंटरेस्टिंग एक डायलॉग है जो अभी पॉलिटिकल पूरे सिनेरियो में इंडिया में तो बिल्कुल ऐसा लगता है यहाँ वही किया जा रहा है कि आप एक आर्टिफिशियल इस ढंग के टेंशन क्रिएट कर दीजिए पड़ोसियों से, आप ऐसा कर लीजिएगा कि बहुत भयंकर एक इंटरनल थ्रेट है, एक एक्सटर्नल थ्रेट है, और फिर उस थ्रेट को आप इस ढंग से हाइप बनाइए और उसके खिलाफ जो भी बोले उसे गद्दार डिक्लेयर कर दीजिएगा।
जी।
तो उससे क्या होता है कि आपकी पॉपुलैरिटी बनी रहती है। तो जब पूरी की पूरी सरकार हरमन गोरिंग की थ्योरम पे चल रही हो, जो पूरी की पूरी सरकार येन केन प्रकारेण एक पोलराइजेशन की, और आप ये देखिए ना, आज साढ़े तीन साल हो गए, आप साढ़े तीन साल हो गए, आज तक ये पूरा का पूरा सिस्टम इलेक्शन मोड के अंदर है, अभी भी केवल पोलराइजेशन के अलावा कुछ भी नहीं करा।
हम्म। आ रहा हूँ सर, बस आ ही रहा हूँ। मैंने आपसे सुझाव पूछा था सुनील जी, लेकिन सुझाव पूछा।
तो मैं आपको वही कह रहा हूं, देखिए आपको उससे आप बाहर निकलना होगा, आपको उससे बाहर निकल के और, और आपको सांझी जो जो संस्कृति है, जो भारत की सबसे बड़ी ताकत है, क्योंकि यूनिटी इन डाइवर्सिटी, जब तक आप उस कॉन्सेप्ट को वापस से आप उसमें आप हवा खाद पानी नहीं देंगे, तब तक इस पूरे देश को आप आज और कल, आज और कल हम ही सब
हम्म। जी। भाकर साहब, क्यों लगता है मोदी सरकार की नीति में वो
देखिए मैं इनसे मैं अपने
नहीं कर लेंगे।
सहिष्णुता नहीं है?
मित्र से सहमत नहीं हूं, इनका जो कहना है। देखिए जर्मनी को, देखिए जर्मनी को अगर अपन कश्मीर सॉल्यूशन से साथ जोड़ें तो उचित नहीं रहेगा।
वाजपेयी जी वाली वो कश्मीरियत की रूह नहीं है।
कश्मीर
वाजपेयी जी और राजनाथ
मैं तो
का क्या हश्र हुआ,
सिंह जी कश्मीरियत का जिक्र
आपको जोड़ रहा हूं सर, मैं
कश्मीर का देखिए जर्मनी का क्या
करते हैं। हाँ,
तो आपको जोड़ रहा हूं।
हश्र हुआ ये सबको मालूम है, और उस बात में अब तक में दुनिया बहुत आगे आ चुकी है,
मैं तो
मैं छोड़ दिया उस सवाल को, छोड़ दिया मैंने।
हाँ बहुत आगे है।
आ, आ, मैं ये जानना चाहता हूँ, वाजपेयी जी जिस कश्मीरियत को रूह मानते थे,
हाँ मैं
जमहूरियत
जमहूरियत और कश्मीरियत और इंसानियत का जो एक उनका,
जमहूरियत में कश्मीरियत कश्मीरियत पर आना चाहता हूँ। राजनाथ सिंह जी ने भी आज उसका जिक्र किया, वो कैसे कायम रह पाएगी अगर बात नहीं होगी?
जी बिल्कुल नहीं, मैंने आपको पहले कहा, हमने कभी नहीं कहा कि बातचीत नहीं है, बातचीत।
सबने कहा बातचीत पर जोर होना चाहिए।
देखिए कश्मीर में लोकतांत्रिक रूप से एक चुनी हुई सरकार है और भारतीय जनता पार्टी उसका हिस्सा है, यानी लोगों ने पसंद किया तभी वहां तक पहुंचे।
आरोप ये है राम माधव जी के दौरे अब कम हो गए सरकार बनने के बाद।
देखिए मैं अपन सरकार की बात कर लें सर, हाँ नहीं देखिए क्योंकि आवश्यकता नहीं है, और जितनी आवश्यकता उतना ज्यादा है, पर
जी, मैं उसी पर आ रहा हूँ। हम्म
आवश्यकता
सर चीफ मिनिस्टर ने
जितनी
कश्मीर चल रहा है और आप कह
रोका है,
जितनी आवश्यकता
रहे
सर
उतनी ज्यादा है।
आवश्यकता नहीं।
चीफ मिनिस्टर ने रोका है। आप आप क्षमा कीजिएगा, राम माधव के बारे में मुख्यमंत्री का ये कहना था कि एक सुपर चीफ मिनिस्टर बना दिया आपने,
नहीं नहीं सुनिए सुनिए आप देखिए, अगर आप सुनील जी मेरी बात पूरी होने दीजिए। सुनील जी देखिए
हम्म
वो he was acting like a super chief minister,
मैंने बीच में आपको देखिए मैंने हस्तक्षेप नहीं किया, मैं बीच में हस्तक्षेप नहीं
जी
वो सुपर
किया,
हाँ,
चीफ मिनिस्टर थे,
तो मैं अगर इतना ही बोल रहे हैं तो सुनील जी की जानकारी के लिए मैं बता दूं, ऑन रिकॉर्ड चिदम्बरम जी का स्टेटमेंट है कि अगर कश्मीर की समस्या का समाधान है तो उसको और ज्यादा स्वायत्तता देना है।
जी बात पूरी कीजिए।
जो और ज्यादा फ्रीडम की बात करें कश्मीरी को तो उन, उन, उनके मुंह से बाकी बातें जाना मुझे लगता है अच्छा नहीं लगता है। और इस मामले में ये भारतीय जनता पार्टी को ना सिखाएं। हमारे प्रधानमंत्री सबका साथ सबका विकास की बात में विश्वास करते हैं। और आपको बता दूं, देखिए पार्लियामेंट के अंदर जब बात बातचीत पहले भी जारी थी, आज भी जारी है, और सभी पार्टियों को लेकर जाए, हमने कभी ये नहीं कहा कि विपक्ष साथ में नहीं आएगा, या सभी पार्टियों को साथ लेकर चलते हैं।
बातचीत का दौर कैसे आगे बढ़ेगा?
और ये रिवाज रहा है इस सरकार का, इस देश का, बहुत पहले भी और आज भी वही है, उसमें कोई बदलाव नहीं आया। हमारी
ओम सैनी जी,
कितने डेलीगेशन गए अभी तक आप बताइए, अगर अगर वो
सरकार आज भी सबको साथ लेके बात करने के लिए तैयार है, और रास्ते सरकार के पहले भी खुले हुए थे सारे दरवाजे, आज भी
कितने डेलीगेशन गए हैं?
कितने डेलीगेशन गए या बता दीजिए, पीडीपी और बीजेपी की सरकार बनने के बाद में ऑल पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव कितने पहुंचे?
खुले हैं। देखिए सरकार ही वहीं पे गई।
क्योंकि गए
आप यशवंत सिन्हा
और जिसमें गवर्नमेंट का
यही
वो बीजेपी के रहे
सपोर्ट, गवर्नमेंट सपोर्टेड नहीं था वो भी, वो मूव गवर्नमेंट सपोर्टेड नहीं था, वो गवर्नमेंट
वो उनको एक्सेप्ट नहीं किया गया, उनको रिजेक्ट किया गया।
देखिए चूंकि
आप क्या
सपोर्टेड मूव नहीं था
चुनी हुई सरकार है तो डेलीगेशन की आवश्यकता नहीं।
बात कर रहे हैं? और it is on record, it was not
sir.
जिस जगह
accepted.
आप
सर वो अपने
लोकतांत्रिक रूप से चुनी हुई
दोनों पक्ष रख रहे हैं, दो,
आप गए
सरकार है, जिस
दोनों पक्ष रख रहे हैं आप।
सर, गवर्नमेंट सपोर्टेड नहीं था वो।
जगह जब देखिए जब लोकतांत्रिक रूप से चुनी हुई सरकार है तो केंद्र के डेलीगेशन तो जो जाते हैं
सर किसी भी तरह हो
लोकतांत्रिक रूप
वो जाते हैं।
क्रेडिट अपने पास होना चाहिए।
आप बताइए, वहां से चुने हुए लोकतांत्रिक
आप क्या कहते हैं,
अश्विनी, आप,
लोकसभा में
आपके जवाब आ गए
आप अश्विनी जी ये
प्रतिनिधि है, राज्यसभा में
होंगे हमारे ख्याल से।
बताइए कि जब
ब्रेक के बाद उसको लेकर लौटते हैं,
प्रतिनिधि है, विधानसभा में लोकतांत्रिक,
लोकतांत्रिक
चर्चा जारी रहेगी। ओम सैनी जी मैं लौट रहा हूं आपके पास ब्रेक के बाद।
देखिए राष्ट्रपति शासन होता तो आप वहां पे।
सरकार की मंशा होनी चाहिए कि आतंकवाद को ख़त्म कैसे करना है। मुझे लगता है कि जम्मू कश्मीर की राजनीति केवल आतंकवाद पर निर्भर है। जो भी सरकार आ रही है वो जनता के प्रति नहीं, आतंकवाद के प्रति ज़्यादा वफादार है। कयास लगाया जा रहा है कि नेपाल और बांग्लादेश का समर्थन मिलने से आतंकवाद रुक सकता है, लेकिन बांग्लादेश की स्थिति भी बड़ी ख़राब है क्योंकि वहाँ जनसंख्या ज़्यादा हो रही है और वहाँ अपने आप के एक अलग तरह का आतंकवाद है।
कश्मीर में आतंक की फंडिंग पर लगाम का केवल एकमात्र तरीका है कि उसे सेना के हवाले कर दिया जाए। कश्मीर समस्या का हल राजनीतिक नहीं निकाला जा सकता क्योंकि सत्तर साल में कोई हल नहीं निकला है। इसका हल केवल सेना के द्वारा निकाला जा सकता है।